वहीं आजाद समाज पार्टी के ब्रमुक नगीना से सांसत चंद सेखर ने एक बार फिर बिवादित बयान दिया है। उन्होंने मतुरा की साट सीट से भाजपा विधायक का नाम लिये बना अभधर टिपणनी करते वे कहा कि भाजपा के कुछ नेताओं का दिमाग खराब है और अपने नेताओं को खुश करने के लिए हैसियत से ज्यादा बोल रहा है। आरक्षन के सवाल पर उन्होंने सरकार और सुप्रीम कोर्ट की पंसा पर भी सवाल खड़े किये। उत्तर प्रदेश में जिस तरह का हाला चल रहे हैं उसमें जिस तरह से अख़वार पढ़ने पर तमाम महिलाओं के साथ हत्याए रेप, चोरी, डकैती, भरस्टाशारी खबरे आ रही हैं ये उत्तर प्रदेश की कानून विवस्ता और जो गरीबों, कमजोरों, किसानों की दवन की राइनीती चल रही है, ये उसका सच है, आपने फैसला पढ़ा नहीं हमने फैसला पढ़ा है, हम ये चाहते हैं कि हम भाईयों की एक जुटता बनी रहे हैं और उस एक चुटता के लिए अब हमने प्रयास किया है कि बहुत जल हम सडूल कास की सभी जाते के लोग के प्रतिंतु को बिठा के उनसे वारता करेंगे, हम कोसिस करेंगे कि एक दूसरे को समझें और इस फैसले को भी समझें और अगर कोई रास्ता निकालना है तो हम ही लोग निकालें क्योंकि सरकार की मनसा पर हमें शट हैं, आज तक सुप्रीम कोट ने कोई भी फैसला सेडूल अनका सेडूल ट्राइब के हितों के लिए नहीं दिया, उनकी रक्षा के लिए नहीं दिया, उनके सारे फैसले आरक्षन पर हमले की जैसे होते हैं, हम इसलिए उनके फैसले, उनकी मनसा पर नियत पर शक्र है, रही बात, अब उपचुनाव है, मेरा प्रयास रहेगा, लोग उनकी आवाज को भी उठाने का काम करें उस विदायक को जूते से पीटना चाहिए भाजपा के नेताओं के कुछ नेताओं के दिमाग खराब हो गए वो हैसे से ज्यादा बोलने लगे और कभी-कभी वो अपने नेताओं खुश करने के चक्कर में यह भूल जाते हैं कि इसके प्रिणाम क्या हो सकते हैं बैंजी हमारी नेता है अधर्स है उनके समान से अगर उनके समान में कोई गलस सब्सक्राइगा तो फिर भी महारमी के लोग आजार समाज पार्टी के लोग उससे हिसाब किताब करेंगे इस बा अपनी तयारी कर रही है और पार्टी का इस्टेट की